हम जानते हैं कि वन्य प्राणियों के कारण ही हमारा जो इकोसिस्टम है चलता है और उन्हें वन्य प्राणियों से डर न लगे और दुर्घटना न हो, इसके लिए सतत तौर पर विभाग और Pench tiger reserve awareness programme चलाता रहता है। तो हालांकि विगत 2 माह में साउथ टेरिटोरियल डिवीजन में 4 या 5 ह्यूमन डेथ्स हुई हैं। नहीं, <clears throat> देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में आने की भी घटनाएं हुई हैं। अपवाद स्वरूप गोंडे गांव में पिछले साल की घटना थी जहां ग्राम क्षेत्र में बाघ आ गया था।
नमस्कार, आप देख रहे हैं IBC24 MAHAKOSHAL और मैं हूं आपके साथ अंकित रजक। madhyapradesh जो कि tiger स्टेट के नाम से जाना जाता है और tiger स्टेट का दर्जा दिलाने के लिए अहम भूमिका है pench tiger reserve की, जो seoni पर है। और मेरे साथ इस वक्त है deputy director Rajni Singh sir. कहीं ना कहीं tiger को लेकर जनता में और आम लोगों में एक दहशत का माहौल रहता है, आपके द्वारा अवेयरनेस चलाई जाती है, क्या कहना चाहेंगे इसको लेकर?
देखिए, जहाँ तक tiger की मैं बात करूं तो बचपन में एक कहानी पढ़ी थी, उसी से ठंडा उसी से गर्म। तो बाघ और ये वन्य प्राणी वैसे ही हैं। हम जानते हैं कि वन्य प्राणियों के कारण ही हमारा जो इकोसिस्टम है चलता है। हमारे ज़िले में या हमारे क्षेत्र में इतने अच्छे वन हैं और वन्य प्राणी हैं, इसीलिए सिंचाई के इतने साधन हैं। लेकिन निश्चित ही जो मांसाहारी वन्य प्राणी होते हैं उन्हें देखकर डर तो लगता है। और हमारे ज़िले में या हमारे प्रदेश में बहुत सारी ग्रामीण जनता है जिसकी अर्थव्यवस्था का एक बड़ा हिस्सा जंगलों से आता है और वो जंगलों में जाते हैं और उन्हें वन्य प्राणियों से डर न लगे और दुर्घटना न हो, इसके लिए सतत तौर पर विभाग और Pench tiger reserve awareness programme चलाता रहता है कि यदि कभी वन्य प्राणी से आपका सामना हो जाए तो आप अपने आप को किस तरह से सुरक्षित कर सकते हैं। और इसके बहुत अच्छे परिणाम भी आ रहे हैं। और जिस तरह की कन्फ्रंटेशन की प्रोबेबिलिटीज़ हैं, यदि आप tiger की घनत्व की बात करें तो भारत के जो one of the highest density area में हमारा pench tiger reserve और ये पेंच लैंडस्केप है। लेकिन आप में बाघों से या वन्य प्राणियों से जो दुर्घटनाएं होती हैं, यदि उसका प्रतिशत देखें तो वो बहुत कम आएगा और वो इसी चीज़ का नतीजा है। बंधन भी तमाम तरह से लोगों को अवेयरनेस करने का प्रयास करता रहता है और सामान्य तौर पर जो हमारे ज़िले की जनता है वो वन्य प्राणियों की उपस्थिति और इसलिए वो खुद को सुरक्षित रखना भी जानती है। तो हालांकि विगत 2 माह में साउथ टेरिटोरियल डिवीजन में 4 या 5 ह्यूमन डेथ्स हुई हैं, जो कि बहुत सैड है। और उसके लिए जो एक tiger था जो हमारा रूखड़ एरिया का रेसिडेंट मेल tiger था, आमतौर पे जिसे कुरईगढ़ मेल कहते थे, तो वो पिछले वर्ष तक तो रूखड़ में दिखता था, पर बाद में बाहर आ गया वो और टेरिटोरियल, मतलब हमारा पार्क छोड़ के टेरिटोरियल में रहने लगा, क्योंकि he was not able to cope up with the park का जो हाई डेंसिटी tiger एरिया। और हमने उसको लिफ्ट करके चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन की परमिशन के बाद वन विहार भी शिफ्ट कर दिया है। तो वन्य प्राणियों से डरना तो चाहिए, पर दहशत में रहने की तो कोई बात नहीं है।
कुरई और खवासा क्षेत्र में जो कि अभी 3 से 4 मौत हुई है, कहीं ना कहीं ग्रामीणों में भय का माहौल बना हुआ है, मैंने देखा हूँ, खबर भी बनाया हूँ। तो ग्रामीण में कैसे क्षेत्रों में आ जाता है?
नहीं, <clears throat> देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में आने की भी घटनाएं हुई हैं अपवाद स्वरूप। गोंडे गांव में पिछले साल की घटना थी जहां ग्राम क्षेत्र में बाघ आ गया था। पर यदि आप अधिकांश ये जो डेथ देखेंगे जो हुई है वो वन क्षेत्रों में हुई है। और वन क्षेत्रों में जब हम चराई के लिए जाते हैं तो हम हमेशा लोगों को बोलते हैं कि यदि आपके मवेशी पे बाघ हमला करता है तो आप दूर हट जाइए। और शासन की जो क्षतिपूर्ति योजना है बहुत अच्छी है और आपको तत्काल निर्धारित समय में और जैसा गांव वाले डिसाइड करेंगे उस शासकीय प्रक्रिया के अनुरूप वो आपको मुआवजा मिल जाएगा। ये जो आप 4-5 दुर्घटनाएं बता रहे हैं उसमें से कुछ प्रकरणों में तो यही हुआ कि tiger ने मवेशी पर अटैक करा और जो चरवाहा था वो मवेशी को बचाने के लिए बीच में कूद पड़ा और दुर्भाग्यवश उसकी मृत्यु हो गई। तो हमें समझना पड़ेगा कि अब हमारा प्रदेश टाइगर स्टेट है और लगभग 785 बाघों का आकलन है। और ये 700 जो 785 tiger हैं ये न केवल पार्कों के या tiger रिजर्व में हैं बल्कि हमारे प्रदेश के हर वन क्षेत्र में हैं। और इन वन क्षेत्रों में tiger रिजर्व में तो चराई वगैरह अलाउड नहीं है तो कोई नहीं जाता है, लेकिन टेरिटोरियल फॉरेस्ट में तो अलाउड है, तो लोग चराई के लिए जाते हैं। और यदि आप ऐसी जगह जा रहे हैं, यदि आप एक बहुत तेज हाईवे में जा रहे हैं तो मोटरसाइकिल के साथ आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी, सीट बेल्ट लगाना पड़ेगा। तो वैसे ही जब आप जंगल क्षेत्र में जा रहे हैं तो जंगल की सावधानियां तो आपको पालन करनी पड़ेंगी और वो बहुत महत्वपूर्ण है। दूसरी बात मैं ये भी कहना चाहूँगा कि किसी भी परिवार में होने वाली मृत्यु तो दुख का कारण होती है, आपके या मेरे परिवार में किसी भी तरह से हो। लेकिन दहशत वाली जो बात चूंकि आपने कही थी, आप हमारे जिले से NH 44 गुजरता है जहां रोज कोई मृत्यु होती है और फिर भी हम NH 44 पे चलते हैं। हमारे देश में और प्रदेश में सांप से हजारों मृत्यु प्रतिवर्ष होती है, फिर भी हम सांप की पूजा ही करते हैं। तो बाघों से भी हमें डरने की जरूरत नहीं है, केवल सावधानी की जरूरत है। और हमारे जिले के लोग मैं मानता हूं कि बहुत सावधान और समझदार हैं, अन्यथा हमारे यहाँ जो बाघों की संख्या है, आप दूसरे स्थानों से तुलना करें, तड़ोबा से, पीलीभीत से, तो आप पाएंगे कि हमारे यहाँ बहुत ही अल्प मात्रा में दुर्घटना है।
pench tiger reserve में अपने यहाँ कितने बाघ हैं अभी?
जो अखिल भारतीय बाघ आकलन लैंडस्केप लेवल पे रिजल्ट देता है, तो अखिल भारतीय बाघ आकलन में पेंच लैंडस्केप में 123 बाघों का अनुमान है। और जब मैं पेंच लैंडस्केप कहता हूं तो उसमें pench tiger reserve भी शामिल है और उससे लगे हुए जो टेरिटोरियल डिवीजन है उनका क्षेत्र भी शामिल है। तो लगभग 123 बाघ है।
तो ये थे डिप्टी डायरेक्टर रजनीश सिंह। इनका साफ तौर पर कहना है कि बाघ से डरे नहीं बल्कि अवेयरनेस फैलाएं, और जो कुछ मवेशी चराने जाते हैं, ऐसी दुर्घटना निकलकर सामने आई है 3 से 4, जो कि एक बड़ी दुखद भी घटना है। बहरहाल कैमरा पर्सन कुमार अभिषेक के साथ मैं अंकित रजक, IBC 24 Seoni.